प्रेम में दो पल जीले पगले, जग है कोई माया। प्रेम में जिसने खोया सब कुछ, उसने ही सब पाया, उसने ही सब पाया। तन के सुख में जीवन बीता, मन को क्यों तड़पाए। अंतर में तू प्रेम बसा ले, प्रेम ही पार लगाए, प्रेम ही पार लगाए। प्रेम ही मानवता की शक्ति, प्रेम लुटा संसार में। एक प्रेम कथा कभी घटी जो संसार में, जो संसार में। एक कल्पना सच हुई संसार में, ओज पूर्ण है भाषा शैली, रचना भाव भरी, रचना भाव भरी। कादम्बरी Kadambari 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 Kadambari.
हारित, ये शोक कहां पा गए?
पिताश्री, सरोवर के किनारे किसी वृक्ष के घोंसले से गिर गया था। क्या मैं इसे यहां आश्रम में रख सकता हूं?
ये अपने ही दुष्कर्मों का फल भोग रहा है हारित।
ऋषिवर, इसने कैसा अपराध किया था?
हाँ, पूर्व जन्म में ये कहां और कौन था?
हाँ पिताजी, बताइए, इसका पूर्व इतिहास बताइए।
जयतु महाराज।
आओ कुलवर्धना, आओ।
महाराज, महारानी।
महाराज, मुझे लगता है कि स्वप्न की बात सच हो गई है। आपकी आंखों को देखकर मैंने अनुमान लगा लिया है।
हाँ मेरे सम्माननीय मंत्री, जो समाचार मैंने सुना है, यदि वो सत्य है तो मेरा स्वप्न भी सत्य है। मैं कल्पना नहीं कर पा रहा कि अपना आनंद कैसे व्यक्त करूं, किंतु शुकनास।
जी राजन।
कहीं उसने मेरा उपहास करने हेतु तो नहीं कहा?
राजन, क्यों ना रनिवास में चलकर रानी से पूछकर निश्चय कर लें?
हाँ चलिए, हमें यथार्थ का निश्चय कर लेना चाहिए।
आइए।
महारानी जी, महाराज आ रहे हैं। <laughs>
महारानी जी, कुलवर्धना ने जो कुछ कहा है क्या वो सत्य है? ये मैं नहीं, महाराज जानना चाहते हैं।
नहीं नहीं, मैं नहीं पूछा शुकनास, मुझे इसमें कोई संशय नहीं था।
महाराज, आप क्यों मुझे इतना लज्जित करते हो?
महाराज, महारानी जी को क्यों कष्ट दे रहे हैं? ऐसी बातों से वे अत्यंत लज्जित हो जाती हैं। मेरे विचार से आपको कुलवर्धना की बातों के प्रसंग को भूल जाना चाहिए।
मंत्री महोदय,
<laughs> मुझे लगता है मुझे यहां से चलना चाहिए। मुझे आज्ञा दीजिए महाराज।
प्रिय, मैं भी चलता हूं।
महाराज, एक चमत्कृत बालक का जन्म हुआ है।
महाराज, युवराज का नाम चंद्रापीड़ होगा, ये मेरा सुझाव है।
महाराज, महाराज, वो पूर्ण रूपेण आप ही के समान है।
राजन, वो सूर्य के समान तेजस्वी है। हाँ महाराज।
बालक की आंखें तो कमल के समान है महाराज।
स्वामी, निश्चय ही वो आपके लिए ईश्वर का वरदान है।
पुरोहित जी, महाराज शिशु का मुख देखने के लिए अत्यंत उत्सुक हैं।
जी, राजन, अब आप अपने पुत्र के दर्शन कर सकते हैं।
आइए।
ओम अंगादंगात् संभवसि हृदयादधिजायसे आत्मा वै पुत्रनामासि सजीव शरदशतम् अस्मा भव परशुर्भुव हिरण्यमस्तृतं भव पशूनां त्वा हिंकारेण अभिजिग्रामि जाता।
हमारे युवराज का नाम चंद्रापीड़ होगा।
चंद्रापीड़?
तुम्हारा नाम चंद्रापीड़ है।
बहुत अच्छा नाम है।
चंद्रापीड़।
कितना प्यारा है ना।
युवराज चंद्रापीड़ की
जय। चक्रवर्ती सम्राट महाराज तारापीड़ की जय। चक्रवर्ती सम्राट महाराज तारापीड़ की जय। महाराज की जय हो। महाराज, हमारे शत्रु पराजित हुए, आप विजयी हुए महाराज। हाँ।
अत्यंत सुखद।
महाराज की जय हो। महाराज, माननीय मंत्री महाशय शुकनास की पत्नी मनोरमा देवी ने भी एक बाल शिशु को जन्म दिया है।
अद्भुत, सुखद आश्चर्य, अविच्छिन्न मंगल की धारा। सत्य ही कहा है, विपत्ति विपत्ति का और संपत्ति संपत्ति का अनुसरण करती है। आइए शीघ्र ही नवजात शिशु का दर्शन करें।
आइए महाराज।
ओ ओ ओ ना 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 ना। ओ ओ ये ले जा, ले ले ना, बस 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 बस।
ॐ उष्णेन वायवुदकेनेह्यदितिः केशानवपत् आपवन्दन्तु जीवसे दीर्घायुत्वाय वर्चसे। यस्त्वा हृदा कीरिणामन्यमानो मर्त्यं मर्चो जोहवीमि। जातवेदो यशो अस्मासु देहि प्रजाभिरग्ने अमृतत्वमस्याम्। यस्मै त्वगं सुहृदे जातवेदवलोकमग्ने कृणवस्योनम्। अश्विनगुं सपुत्रणं वीरवन्तं गोमन्तकं रयिन्नशते स्वस्ति। स्वन्त्वा सिञ्चामि यजुषा प्रजामायुर्धनं च। ॐ
आतोन इन्द्रक्षुमन्तं चित्रं ग्रावं संगृभाय महाहस्ते दक्षिणेन विद्माहि त्वा तुविकोर्मिं तुविदेष्णं तुवेमघं तुविमात्रमोभिः न हि त्वा शूरदेवारमर्तासोऽभित्सन्तं भीमन्नगां वारयन्ते।
चित्रं
एतामिन्द्रस्तवावेशान् वस्वस्वराधम्।
मम श्रौतस्मार्त नित्यकर्मानुष्ठान योग्यता सिद्ध्यर्थं यज्ञोपवीत धारणं करिष्ये। ओम यज्ञोपवीतं परमं पवित्रं प्रजापतेर्यत्सहजं पुरस्तात् आयुष्यमग्र्यं प्रतिमुञ्च शुभ्रं यज्ञोपवीतं बलमस्तु तेजः। यज्ञोपवीतधारण मुहूर्तोऽस्तु
सुमुहूर्तोऽस्तु
सुमुहूर्तोऽस्तु। शतमानं भवति शतायुः पुरुषः शतेन्द्रिय आयुष्येवेन्द्रिये प्रतितिष्ठति। अस्य वटोः प्रणवश्रद्धा मेधा धारण सिद्धिरस्तु। ॐ भूर्भुवस्सुवः। ॐ तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। प्रचोदयात्। ॐ गायत्री मंत्रोपदेश मुहूर्तस्तु मुहूर्तोऽस्तु
गृह्णन्तु मुहूर्तोऽस्तु।
ॐ तदेव लग्नं
सुदिनं तदेव ताराबलं चन्द्रबलं तदेव
दैवबलं
तदेव लक्ष्मीपते ते
स्मरामि। ध्रुवन्ते
राजा वरुणो ध्रुवं देव बृहस्पतिः ध्रुवन्त इन्द्रश्चाग्निश्च राष्ट्रं धारयतां ध्रुवम्।
ॐ गायत्री मंत्रोपदेश मुहूर्तस्तु मुहूर्तोऽस्तु
गृह्णन्तु सुमुहूर्तोऽस्तु।
भवती भिक्षां देहि।
भवती भिक्षां देहि।
दीजिए।
भवती भिक्षां देहि। भवती भिक्षां देहि। भवती भिक्षां देहि।
भवती भिक्षां देहि।
देहि। भवती भिक्षां देहि।
ये मुझे दीजिए और प्रणाम कीजिए, प्रणाम कीजिए।
प्रणाम माते।
प्रणाम कीजिए।
प्रणाम माते।
प्रणाम माते।
आइए महाराज, आइए।
बेटा चरण स्पर्श करो।
आयुष्मान भव।
जीते रहो मेरे लाल।
स्वामी।
राजकुमार चंद्रपीड़ एवं कुमार वैशंपायन, गुरुकुल में आप दोनों को सर्व प्रकार की शिक्षा प्राप्त हो।
प्रणाम महाराज। आइए युवराज, आइए कुमार।
युवराज चंद्रापीड़ की जय। कुमार वैशंपायन की जय। युवराज चंद्रापीड़ की जय। कुमार वैशंपायन की जय। युवराज चंद्रापीड़ की जय। कुमार वैशंपायन की जय।
अरे वो शीघ्र चलने वाली, मुझे भी अपने साथ ले ले। मैं भी युवराज चंद्रापीड़ को देखने के लिए व्याकुल हूँ।
ए, तेरा सिंदूर बह गया है, उसे तो ठीक कर ले।
अरे ओ मतवाली, धक्का क्यों मारती है?
ओहो, राजकुमार को देखने की इतनी उत्सुकता। अरे देख तो, तने घाघरे को तो कस ले, नीचे गिर रहा है।
<laughs> अरे ओ, काहे की लज्जा, चल चल युवराज को तो देख लें।
<laughs> पता है पता है, मुझे सब पता है, पर यौवन युवक को देख के थकता कब है। <laughs>
अरे तू तो कामज्वर से पीड़ित है, देख देख, तेरे तो रोए भी खड़े हो गए हैं। अरे छोड़ भी, देखने दे मुझे युवराज चंद्रापीड़ को। तू अपनी लट्टों को बांध ले। अरे हट जा, मुझे देखने दे।
ए हे, तू छोड़, अपना कर्ण पल्लू मत हिला।
अरे निर्लज, पहले अपना दुपट्टा तो ठीक कर ले, फिर देखना राजकुमार को।
अरे ओ प्रिय सखी, अपने सुझाव अपने पास ही रख, मुझे राजकुमार का अवलोकन करने दे। हाय, कितने सुंदर है राजकुमार।
ओहो, अरे उत्कृष्ट यौवन वाली, अपने विशाल स्तनों के आघात से मुझे क्यों पीड़ा देती है? देखने दे राजकुमार को, ऐसा अवसर पुनः कहाँ मिलेगा? हाँ वही है, वही है।
आओ पुत्र, आयुष्मान भव। बैठो। जाओ पुत्रो, पुत्र वत्सला अपनी माताओं का अभिवादन करो।
जीते रहो मेरे लाल। आयुष्मान भव। वत्स, तुम्हें तो तीनों लोग प्यार करेंगे। तुम्हारे पिता का हृदय कितना कठोर है, क्योंकि उन्होंने तुम्हें गुरुओं के पास रखकर कितना बड़ा क्लेश सहन कराया। किंतु तुम्हारे पिता की इच्छा और प्रसाद से आज तुम्हें समस्त विद्याओं से परिपूर्ण देख सकी हूँ। अब तो मेरी इच्छा इस कक्ष में बहुओं को देखने की है।
युवराज चंद्रापीड़ पधार रहे हैं। युवराज चंद्रापीड़ पधार रहे हैं। युवराज चंद्रापीड़ पधार रहे हैं।
सर्वमत प्रचारकों, मेरा निमंत्रण स्वीकार कर आप सभी यहां पधारे हैं, इसके लिए मैं आप सबका आभारी हूं और हार्दिक शुभकामना प्रकट करता हूं। विद्वान सज्जनों, आज की गोष्ठी का शुभारंभ किया जाए।
बौद्ध मतानुसार विवेक, वैराग्य, सत्सम्मत और मुमुक्षत्व, ये सब तभी मिलता है जब मनुष्य ब्रह्म की खोज हेतु बनाए गए नियमों का पालन करता है।
इतिहास वर्णित है कि पाशुपत पंथ ने सर्वप्रथम शैवाद्वैत मत का उल्लेख किया, ऐसा महाभारत में भी उल्लेखित है। इस विचार के अनुसार जीवात्मा और परमात्मा का अस्तित्व अलग अलग है और यही दोनों इस भौतिक जगत के प्रमुख कारक हैं।
चंद्रपीड़, इस विषय पर उचित अवसर आने पर मैं तुमसे अवश्य चर्चा करूंगा। चंद्रपीड़, हमारे राज्य को एक लंबे समय के पश्चात इच्छित फल मिला है। तुम्हारी उपस्थिति से यहां हर कोई अति प्रसन्न है। तुम्हें पाकर हम सभी सौभाग्यशाली हैं। तुम इस धरा के स्वामी हो। जैसे वाराह ने पृथ्वी को उठाकर बचाया था, वैसे ही तुम भी कल्पों तक इस पृथ्वी का वहन करो। चंद्रपीड़, मनोरमा तुम्हारी प्रतीक्षा कर रही हैं, जाओ जाकर उनसे मिल लो। हाँ पाशुपत जी, आप कह रहे थे कि इस भौतिक जगत के कारक परमात्मा और जीवात्मा हैं। अति सुंदर, आगे कहिए।
युवराज,
महाराज तारापीड़ ने उच्चैःश्रवा के समान ये इंद्रायुध नामक अश्व आपके लिए भेजा है।
महाराज का मत शिरोधारी है मेघनाद। हे अश्व, तुम जो भी हो मैं तुम्हें प्रणाम करता हूं। हे महात्मन, मेरे तुम पर सवार होने की अवज्ञा को सर्वथा क्षमा करना, क्योंकि अपरिचित देवता भी असंगत अपमान के भागी बन जाते हैं। <laughs>
युवराज की जय हो। हमारे प्रमुख कंचुकी कैलाश एक कन्या के साथ आपसे मिलने हेतु प्रतीक्षारत हैं युवराज।
उन्हें यहां आने दो।
जो आज्ञा। आइए आइए।
आओ। प्रणाम युवराज।
गुलाबी आंचल के भीतर से ऐसी लगती है जैसे सूर्य की सुनहरी कुमकुमी किरणों को ढक लिया गया हो, जैसे संगमरमर की प्यारी सी मूर्ति में प्राण डाल दिया गया हो। इसने यहां साक्षात चंद्रलोक उपस्थित कर दिया है। क्या ये किसी राजसी परिवार की देवी है?
प्रेम में दो पल जीले पगले, जग है कोई माया। प्रेम में जिसने खोया सब कुछ, उसने ही सब पाया, उसने ही सब पाया। तन के सुख में जीवन बीता, मन को क्यों तड़पाए। अंतर में तू प्रेम बसा ले, प्रेम ही पार लगाए, प्रेम ही पार लगाए।